इस वीडियो में हम संस्कृत सुबोध कक्षा 5 की कार्यपुस्तिका के Panchmah Path है पांचवें पाठ की वर्कशीट का हल देखेंगे। ये वर्कशीट वाक्य बोध पर ही आधारित है। सबसे पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है, प्रश्न नाम समुचितम उत्तरम ददत। इन प्रश्नों के आपको उचित उत्तर देने हैं। जैसे यहाँ पर पहला प्रश्न है, त्वम कह असि, तुम कौन हो? तो इस प्रश्न के उत्तर में आप अपना नाम लिख सकते हैं, अहम रवि अस्मि। जैसे उदाहरण के लिए हमने लिखा है अहम रवि अस्मि। आप कोई और जो भी आपका नाम है वो आप इसमें लिख सकते हैं, मैं रवि हूँ। आगे देखिए, युवाम कौ स्तः, तुम दोनों कौन हो? तो इस प्रश्न के उत्तर में आप लिख सकते हैं आवाम राधा सीमा च स्वः, हम दोनों राधा और सीमा हैं। आगे देखते हैं, यूयम के स्थ, तुम सब कौन हो? यूयम के स्थ, तुम सब कौन हो? इस प्रश्न के उत्तर में आप लिख सकते हैं वयम रमा सीता मधु च स्मः, हम सब रमा सीता और मधु हैं। तो इस तरह से आप इनके उत्तर लिख सकते हैं। आपको जो भी नाम अच्छा लगता हो वो आप इसमें लिख सकते हैं। अब हम देखते हैं इसमें अपने दूसरे प्रश्न को। दूसरा प्रश्न है हमारा प्रश्न 2, उदाहरणानुसारम रूपाणि लिखत। उदाहरण के अनुसार आपको रूप लिखने हैं। जैसे यहाँ पर उदाहरण दिया हुआ है पठामी पठावह पठामह, ये पठ धातु रूप हैं, लट लकार पठ धातु के रूप हैं। इसी तरह से आपको भी यहाँ पर उदाहरण के अनुसार ये रूप लिखने हैं। जैसे अहम आवाम वयम, अहम का मतलब मैं, आवाम का मतलब हम दोनों और वयम मतलब हम सब। इसी तरह से करोमि कुर्वह कुर्मह, इसी तरह से तवम युवाम यूयम, ये शब्द रूप इस तरह से आपको लिखने हैं। जैसे आगे देखिए इसमें करोसि कुरुथ है कुरुथ, और आगे गायामी गायावह गायामह। इसी तरह से ये भी है लिखामी लिखावह लिखामह, यहाँ पर लिखामह आएगा, लिखामी लिखावह लिखामह, ये लिख धातु का लट लकार रूप है, लिखामी लिखावह लिखामह। तो इस तरह से आप इन शब्द रूपों को लिखेंगे। आगे देखते हैं हम अपने तीसरे प्रश्न को। तीसरा प्रश्न है हमारा हिंदी शब्दान शब्दानाम संस्कृतम लिखत। हिंदी शब्दों की आपको संस्कृत लिखनी है। हिंदी शब्दानाम संस्कृतम लिखत, हिंदी शब्दों की संस्कृत लिखनी है। जैसे मैं, मैं को संस्कृत में कहते हैं अहम। तुम दोनों, तुम दोनों को संस्कृत में कहते हैं युवाम। इसी तरह से क्या, क्या को संस्कृत में कहते हैं किम। गेंद, गेंद को संस्कृत में कहते हैं कंदुकम। गाता हूँ, गाता हूँ को संस्कृत में कहेंगे गायामी। हम दोनों, हम दोनों को संस्कृत में कहते हैं आवाम। हम दोनों को संस्कृत में आवाम कहते हैं। इसी तरह से तुम सभी, इसको संस्कृत में कहते हैं यूयम। तुम सभी यूयम। प्रश्न चार है हमारा, उचित क्रियापदम लिखत। आपको उचित क्रियापद लिखना है। यहाँ पर ये अधूरे वाक्य दिए गए हैं, इनको पूरा करने के लिए उचित क्रियापद आपको लिखना है। जैसे अहम आस्तिकः अस्मि, मैं आस्तिक हूँ, तो इसमें आएगा अस्मि। आगे दूसरा इसमें वाक्य है त्वम कुत्र गच्छसि, यहाँ पर आएगा गच्छसि, तुम कहाँ जाते हो। त्वम कुत्र कुत्र गच्छसि, तुम कहाँ जाते हो। तीसरा वाक्य है आवाम फलम खादावह, हम दोनों फल खाते हैं, हम दोनों फल खाते हैं। आगे देखिए युवाम पत्रम लिखतः, युवाम पत्रम लिखतः, तुम दोनों पत्र लिखते हो, तुम दोनों पत्र लिखते हो। आगे देखते हैं पांचवा वाक्य है इसमें वयम बालकः स्मः, हम सब बालक हैं, हम सब बालक हैं। आगे देखते हैं छठा वाक्य है यूयम पतथ, यूयम पतथ, तुम सब गिरते हो। तो इस तरह से ये वाक्य हमें पूरे करने थे। इसमें हमने उचित क्रियापद लिख करके वाक्यों को पूरा कर दिया है। तो इस तरह से इस वीडियो में हमने कक्षा 5 की जो कार्यपुस्तिका है संस्कृत सुबोध की, उसके पांचवें पाठ की वर्कशीट का हल देखा है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया करके इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।